हेलो फ्रेंड्स आप सभी का मेरे चैनल कर स्वागत है आज हम बनाएंगे हरे मतर का नाष्टा पटाफट जल्दी बनने वाला नाष्टा है ये और खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है साथ ही साथ बहुत ही हेल्दी बनता है और तुरंद पन के तयार हो जाता है इन आश्टा आपको बहुत पसंद आएगा तो चलिए हम इस नाश्टे को बनाना शुरू करते हैं इसके लिए मैंने ये एक कटोरी हरे मटर लिए है जिसमें थोड़ इसी चीनी और थोड़ा सा नमक डालके इसे उबाल लिया है जिससे इसका कलर हरा ही रहे तो इसे सॉफ्ट कर लिए हैं तो चलिए हम चलते हैं इसका नाश्टा बनाने के लिए गैस की करभ पिले मैंने गैस पे कड़ाई रखी है और उसमें डाल देते हैं दो चम्मश तेल बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे सिर्फ दो चम्मश ही डालेंगे तेल गरम हो गया है उसमें डालेंगे आधा चम्मश जीरा और एक चम्मश सफेद तिल जीरा और तिल की तड़कने की बाद उसमें डालेंगे ये हरे मठर अब डालेंगे एक बड़ा टमाटर बार्ग कटा हुआ अस्वात के अनुसा इसमें नमक डालेंगे और अब इसको मिक्स कर लेते हैं यह देखिए टामाटर और मटर को डालने के बाद उसमें हमने थोड़ा सा नमक एट किया है तो नमक एट करने से इसमें थोड़ा सा पानी आ गया है यह पानी जब तक सूप जाएगा हमें इसे पकाना है पानी के सूपते तक हम इसे सौप होने तक थोड़ा सा पका लेते हैं इसमें डाल देते हैं एक चोथाई चमश हल्दी और आदा चमश लाल मिर्च लाल मिर्च की जगा आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं और अब मसालों को मिक्स कर लेते हैं फिरे के फ्रेंट्स हमारी नाष्टे के उपर रखने वाली टॉपिंग तैयार हो गई हैं बहुत इस पीखी चटपती सी बहुत पेस्की बनी है और इससे हमारा नाष्टा बहुत ही अच्छा बनता है तो दलें जब तक मशाला हमारा थंदा हो जाएगा अब इसके लिए हम बैटर कर लेते हैं इसे लेंगे घ्रांडिंज जार उसमें डालेंगे एक कटोरी सूजी कोई सी ले सकते हैं और हमने चितनी सूझी ली है उत्ना ही चौन कirk मोई डालेंगे दॉट पानी जी दुजिली है तो पानी दालेंगे और में दालेंगे स्वाद के अनुसार नमक नाध़ चम्मच की कर देखान दे आर जिससे हमारा नाश्टा जालिदर और soft बनेगा अब इसको हम piss के इसका better त्यार कर लेंगे तो ये देखिए मैंने इसका better बना लिया है अब इसे एक bowel में निकाल लेते हैं तो ये देखिए friends पूरे बैटर को मैंने इस bowel में निकाल लिया है अब इसमें डाल देंगे आदा चमज पच्चा जीरा और एक चौथाई चमच बेकिंग सोडा अब जीरे और सोडे को अच्छे से इसमें मिला लेते ही देखे फ्रेंड्स मुझे बैटल थोड़ा सा ठीक लग रहा है थोड़ा सा पानी हम और एड़ कर देते हैं एक चमच और अब अच्छे से इसे मिला लेंगे मैंने इसके बैटल को त्यार करने के लिए लीबू करस डाला है आप क्या है तो दही भी डाल सकते हैं दही डाल के भी इस बैटल को बना सकते हैं तो चलिए नाश्टे का बैटल बनके त्यार हो गया है अब हम चलते हैं फिर से गैस की तरफ तो चलिए हमारा बैटर भी बन गया है और इसकी टॉपिंग भी बन गी है अब मैंने गैस पे इस पैन को रखा है उसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल एक से दो चमबच और पूरे तेल को इस पैन में फैला लेंगे अब हमने जो बैटर बनाया था उसे हम इसमें डालेंगे गितना नाष्टा पैन में आ जायेगा हम उतना बनाएंगे जी तरिकरे से हम इबली बनाते हैं बस उसी साइज में शोटे शोटे आकार में इस नाष्टे को बनाएंगी जटपट बनने वाला हेल्दी नाश्ता है, बहुत ही तेज़ी लगता है, आप एक बार बनाएंगे, आपको बहुत पसंद आएगा, और अब इसके उपर हमने जो टॉपिंग बनाई थी, मतर और समाटर की उसको रख देंगे, जितना पैन में नाश्ता आ जाए, उतना हम बनाएंगे, और नीचे से उसकी परत को क्रिस्पी होने तक अच्छे से शेक लेंगे, ये नाश्ता कितने अच्छे से फूल रहा है, बिल्कुल इडली की तरफ फूला फूला और सौक जालीदार बनेगा, अगर आपको रेसेपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से करें, साथ ही चैनल क को सब्सक्राइब करें, जिससे मैं आपके लिए इसी तरह से अच्छी अच्छी नाश्ते की रेसेपी ला सकूँ, और आप उसका मज़ा उठा सकें, तो बस इसी उम्मीद के साथ मैं आपके लिए हर रोल नाश्ते की और इसी तरह बहुत सारी रेसेपी लेके आती ही, और आगे भी आपको इसी तरह की रेसेपी देखने को मिलेगी, अब इसे हम उपर से कभर कर देते हैं, और इसे थोड़ा सा पका लेते हैं, नीचे से इसकी परत तो क्रिस्पी होई जाएगी, साथ ही उपर से भी ये पक जाएगा, चलिए इसे हम दो से तीन मिनट के लिए कभर कर के पका लेते हैं, ये देखे, इसे पकती दो से तीन मिनट हो गए हैं, अब ये नीचे से इसकी परत अच्छे से क्रिस्पी हो गई है, ये देखे, आप देख सकते हैं, ये देखे, कितने अच्छी क्रिस्पी होई है, तो बस इसे दो मिनट के लिए हम पलट के इधर से भी स तो चलिए अब इसे हमें एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह से बाकी नाश्टे को भी बना लेंगे थोड़ा सा नाश्टा बना के तयार कर लिया है आप देख सकते हैं कितना फूला फूला बना है यह देखिए कमाटर और मतर का जो मसाला इसके उपर लगाया है व हम फिर में लेंगे इसी तरह की अच्छी और है नई रेसेपी के साथ अगले वीडियो में